फ्रेंड्स, आज आपको ले चलते हैं बोधगया। बोधगया बिहार का एक प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है जो फाल्गु नदी के पश्चिमी किनारे में स्थित है। यह शहर बिहार की राजधानी पटना से लगभग 100 किलोमीटर से दूर गया जिले से सटा एक छोटा सा शहर है। बौद्ध धर्म को मानने वाले लोगों के लिए बोधगया सबसे बड़े तीर्थ स्थलों के रूप में प्रसिद्ध है, क्योंकि यहीं पर भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। मान्यताओं के अनुसार लगभग 500 वर्ष पहले बोधगया में फाल्गु नदी के तट पर बोधि पेड़ के नीचे कठोर तपस्या करने के बाद ही भगवान गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इसी ज्ञान की प्राप्ति के बाद उन्हें बुद्ध के नाम से जाना जाने लगा। भगवान बुद्ध को वैशाख महीने में पूर्णिमा के दिन ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, इसलिए ये दिन बुद्ध पूर्णिमा के नाम से जाना जाने लगा है। यह स्थान सभी धर्मों के लिए पवित्र स्थल है। गया तीनों तरफ से छोटी-छोटी पहाड़ियों से घिरा हुआ है, जो कि मंगला, गौरी, श्रृंगा स्थान, रामशिला और ब्रह्मा योनि है। गया में पर्यटन आपको भारत के सुंदर धार्मिक स्थलों को देखने का अवसर प्रदान करती है। फ्रेंड्स, ये वीडियो आप अंत तक देखें, जिससे आपको यहाँ घूमने का जब भी अवसर मिले आप आराम से यहाँ जा सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे कुछ फेमस जगह हैं जो आप जा सकते हो। पहले नंबर पे है आपका महाबोधि मंदिर। महाबोधि मंदिर बुद्ध जी के जीवन से जुड़ा हुआ एक अहम स्थान है, जहां बुद्ध जी ने अपने जीवन का अमूल्य समय बिताया था। इस महाबोधि मंदिर की बनावट सम्राट अशोक द्वारा स्थापित स्तूप के समान है। भगवान गौतम बुद्ध को बोधि पेड़ के नीचे तपस्या करने पर ज्ञान प्राप्त हुआ था, तभी ये स्थल बौद्ध धर्मों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो गया। इस मंदिर को उसी स्थान पर बनाया गया है जहां भगवान गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। यह मंदिर सुबह पाँच बजे से रात नौ बजे तक दर्शन कर सकते हैं आप। आपका है महान बुद्ध प्रतिमा। बोधगया में बनी हुई एक विशाल बुद्ध प्रतिमा जो 80 फीट ऊंची है। गगनचुंबी इस बौद्ध प्रतिमा का उद्घाटन बौद्ध धर्म गुरु श्री दलाई लामा ने 1989 में किया था। ये आसानी छूती प्रतिमा काफ़ी दूर से नजर आती है, क्योंकि ये प्रतिमा अपने आप में एक विशाल प्रतिमा है और बिहार का एक अहम पर्यटन स्थल भी है। यह सुबह सात बजे से शाम में पाँच तीस तक ओपन रहता है। अगला है आपका माँ मंगला गौरी मंदिर। हिंदू धर्म में गया का माँ मंगला गौरी मंदिर का काफ़ी मान्यता है। इस जगह पर सती पार्वती जी का शरीर गिरा था। ये मंदिर 18 महाशक्ति पीठ में से एक है। यहाँ पर सती की पोषण की देवी के रूप में पूजा अर्चना की जाती है। ये आ, मंदिर आपको मॉर्निंग छः बजे से शाम आठ बजे तक खुली रहती है। नेक्स्ट है आपका Wat Thai. Wat Thai एक बौद्ध मठ है जिसकी बनावट थाई वास्तुकला के अनुरूप की गई है। बोधगया में बनी ये मठ आपको अन्य मठों से काफ़ी अलग लगेगी। यहाँ पर थाईलैंड के लोगों के रुकने के लिए व्यवस्था भी प्रदान की जाती है। इसकी भी टाइमिंग सुबह छः बजे से शाम सात बजे तक खुली रहती है। नेक्स्ट है आपका विष्णुपद मंदिर। जैसा कि फ्रेंड्स नाम से ही प्रतीत हो रहा है, ये मंदिर विष्णु जी को समर्पित मंदिर है। यहाँ पर विशाल पद चिन्ह भी बने हुए हैं जो कि गया सूर के ऊपर विष्णु जी के पैर रखने को दर्शाते हैं। इस मंदिर के आसपास कई और मंदिर भी बने हुए हैं जो कि आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका दुर्गेश्वरी गुफा मंदिर। गया शहर से 11 किलोमीटर दूर दुर्गेश्वरी के शान पहाड़ियों के ऊपर बना हुआ है। दुर्गेश्वरी का गुफा मंदिर कहते हैं बुद्ध जी ने गया में ज्ञान प्राप्ति से पूर्ण यहाँ कई साल बिताए थे। इस जगह को महाकाल की गुफाएं भी कहा जाता है। फ्रेंड्स नेक्स्ट है आपका मुचालिंदा सरोवर। यह लेक बोधगया के मोचारिम इलाके में बना हुआ है। मुचालिंदा सरोवर जिसका काफ़ी पौराणिक महत्व है। यहाँ पर सरोवर के बीचों बीच एक बुद्ध जी की मूर्ति है जिसको नाग के प्रतिमा ने ढका हुआ है। कहते हैं बुद्ध जी को तूफान से नाग देवता मुचालिंदा ने बचाया था, जिसको ये प्रतिमा रूपांतरित। नेक्स्ट है आपका बराबर गुफाएं। अगर आप गया आए हैं तो यहाँ से 30 किलोमीटर दूर मौजूद बराबर की गुफाएं देखना ना भूलें। ये गुफाएं अत्यंत प्राचीन हैं जो हजारों साल पहले पत्थरों को काटकर बनाई गई थी। इन गुफाओं की दीवारों पर हिंदू, जैन और बौद्ध धर्म से जुड़े चित्र और लिखावट भी देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट है आपका शाही भूटान मठ। शाही भूटान मठ गया में बना एक बौद्ध मठ है। इस मठ का नाम भूटान मठ इसलिए पड़ा क्योंकि इसे भूटान के राजा ने बनवाया था। इस बौद्ध मठ के अंदर दीवारों पर की गई कलाकृतियां देखने लायक है, जिसके द्वारा बौद्ध धर्म के बारे में दर्शाया गया है। इस मठ के पास में ही बना इंडोशन निप्पॉन जापानीज टेम्पल भी देखने योग्य है। फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।